अमन भाई, मैं एज ए कांग्रेसी we agree to disagree. यहाँ पे बहुत सारे मुद्दे हैं, यहाँ पे कोई व्यक्तित्व का विषय नहीं है, दो पॉलिटिकल पार्टी का विषय नहीं है। ये लड़ाई जो है हिंदुस्तान में दो विचारधारा का बीच में, एक Savarkar वाला विचारधारा, एक गांधीवादी वाला विचारधारा। मैं गांधीवादी वाला विचारधारा से बिलोंग करता हूँ, अमन जी हो सकता है Savarkar वाला विचारधारा से बिलोंग करते हैं, वो अलग बात है, वो आपका अपना इंडिविजुअल चॉइस है, आप किसको मानते हो कि नहीं मानते हो। लेकिन एक दो मैं फैक्ट्स आपके बताता हूँ।
जी।
Savarkar का अपना हाथों से लिखा हुआ किताब six glorious years epoch of Hindu history by Savarkar, उसमें Savarkar जी ने छत्रपति शिवाजी महाराज को उन्होंने निंदा की थी जब उन्होंने ये एक गवर्नर है, मुस्लिम गवर्नर, उनका बहू को जब यहाँ से वापस लौटा दिया था इज्जत सहित, क्योंकि Savarkar का Ideology अपना हाथों से लिखा हुआ था, उन्होंने रेप को एक इंस्ट्रूमेंट ऑफ पॉलिटिकल Ideology का हिसाब से वो स्वीकारते थे कि ये एक आइडियोलॉजिकल होना चाहिए था। इसमें जो है कि कांग्रेस पार्टी का आपत्ति है, हमेशा रहेगा, क्योंकि Savarkar का विचारधारा जो है उसमें सिर्फ एक पर्टिकुलर समुदाय ही है, बाकी कोई भी समुदाय जो हिंदुस्तान का एक संस्कृति जो एक सालों साल से बनकर आज अमन और कमरू भाई एक टेबल में बैठकर चर्चा कर रहे हैं, वो Savarkar उस Ideology को विश्वास नहीं करते। लेकिन कांग्रेस पार्टी या कांग्रेस पार्टी के तमाम नेताओं लड़ाई है उसी बात को जो Ideology देश को समाज को बांटने पे लगी हुई है, उसके खिलाफ हम आंदोलन कर रहे हैं और करते हुए रहेंगे। इसमें कहां पे पॉलिटिकल इक्वेशन जाके रुकेगी इससे हमको कोई मतलब नहीं है और ना ही हमारा विचारधारा से हम कॉम्प्रोमाइज करेंगे। हो सकता है कि उद्धव जी को बुरा लग गया हो, हमारा शिवसेना भाइयों से बुरा लग गया हो, लेकिन हकीकत जो है वो हकीकत ही रहेगा। हमको एक इलेक्शन जीतने के लिए हम अपना विचारधारा का कुर्बान नहीं कर सकते।
गठबंधन में दरार आ सकती है सर, धमकी दे रहे हैं, थ्रेट है सर, गठबंधन में दरार, तैयार है आप, आ सकती है तो आ जाए।
बिल्कुल आ सकती है तो आ जाए, लेकिन लेकिन आप अगर बोलोगे, आप अगर बोलोगे
अब बताइए तिवारी जी, तिवारी जी बताइए, कमरू भाई बोल रहे हैं आ जाती है तो आ जाए, उनको फर्क नहीं पड़ता। आप लोग डरे हुए हैं, आप लोग कुछ कर ही नहीं। कमरू भाई ने अभी चैलेंज बोल दिया, आ जाए, आती है तो आ जाए दरार। फिर मैं आ रहा हूं प्रोफेसर कपिल कुमार और राकेश सिन्हा, बोलिए, अब बोलिए तिवारी जी, बताइए, अब वो कह रहे हैं आती है तो आ जाए, हमको फर्क नहीं पड़ता। अब बताइए आप।
नहीं नहीं नहीं, ये देखो लार्जर इंटरेस्ट के अंदर देश में जब डेमोक्रेसी नहीं रहेगी,
तो मैं मेरा मेरा अमन जी, मेरा लड़ाई एक विचारधारा से है, एक विचारधारा के
कमरू भाई आ रहा हूं, कमरू भाई आ रहा हूं,
अरे देश में जब डेमोक्रेसी नहीं रहेगी तो क्या करेंगे?
खिलाफ है, लेकिन ये विचारधारा में अगर शिवसेना आती है तो आती है, अगर कल तृणमूल कांग्रेस आती है हमारा विचारधारा के बीच में तो हम उससे लड़ाई करेंगे, अगर वहां पे समाजवादी पार्टी आती है, आरजेडी आती है तो हम उससे भी लड़ाई करेंगे,
हाँ ठीक है, ठीक है,
एक जरा जोड़ दूं मैं, जोड़ दूं, जोड़ दूं मैं,
लेकिन हमारा विचारधारा में चलने वाला दल ही हमारे साथ रहेंगे।
हम्म, हाँ।
जोड़।